Hello friends, welcome to UGMITIAN 2.0 YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसको डिस्कस करेंगे, जो क्वेश्चंस आ सकता है जैसे कि आने वाले बहुत सारे Competitive एग्जाम के लिए, चाहे आईटीआई लेवल्स की हो चाहे डिप्लोमा लेवल्स की हो, ठीक है। तो चलिए हम लोग कुछ क्वेश्चंस एनालिसिस करते हैं। The flow of electric current in a conductor is due to the flow of, ठीक है। सो कंडक्टर के अंदर करंट जब फ्लो होती है तो वो किसकी वजह से होती है, वो है due to flow of electrons, ठीक है। और सेमीकंडक्टर में ड्यू टू, अगर सेमीकंडक्टर पूछता यहाँ पे कंडक्टर नहीं का ऑप्शन देके सेमीकंडक्टर पूछता तो होता बोथ होल्स एंड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अगर यहाँ पे ना ही कंडक्टर होता ना ही सेमीकंडक्टर होता, गैस दे देता, ठीक है। गैस के अंदर अगर करंट फ्लो होती है तो वो both positive negative ions and electrons, ठीक है। सो चलिए अभी पहला सवाल है जिसका इलेक्ट्रॉन का चार्ज है minus one point six zero two multiplication of ten to the power minus nineteen coulomb. तो अगर एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज अगर इतना है तो उसका मतलब एक कूलम में कितना इलेक्ट्रॉन रहेगा, तो one upon minus one point six zero two multiplication of ten to the power minus nineteen, इसका आंसर आएगा six twenty four into ten to the power sixteen, ठीक है। और करंट जो होता है वो होता है rate of change of charge with respect to time, that equals to d Q upon d T. So ये था पहला सवाल, ताकि आंसर होगा electrons. Next is an electric current is the, electric current का मतलब क्या है, यह है movement of free electrons predominantly in one direction, ठीक है। अगर एक डायरेक्शन में ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट को हम लोग बोलेंगे करंट। सो ये एक कंडक्टर का डायग्राम है, ठीक है। इसमें देखिए करंट जो है वो एक ही दिशा में फ्लो हो रही है। सो ये होता है करंट। सो नेक्स्ट है a twelve volt automobile light is rated at thirty watt, ठीक है, तीस वाट का एक लाइट है। The total charge that flows through the filament in one minute, एक मिनट में टोटल कितना चार्ज फ्लो होगा। देखिए चार्ज का फॉर्मूला है Q equals to I T, current with multiplication of time. Time यहाँ पे दिया है कि वन मिनट में कितना चार्ज फ्लो होगा। So one minute equals to your sixty second. So current यहाँ से निकालना पड़ेगा, ट्वेल्व वोल्ट है और पावर अगर थर्टी वाट है, so current equals to P I equals to P by V, that equals to your two point five ampere. अभी करंट का फॉर्मूला, चार्ज का फॉर्मूला जो है Q equals to I T डालने के बाद आपका वन फिफ्टी कूलम आंसर आएगा, ठीक है। Next is if the length of a wire of resistance R is uniformly stretched to n times its original length, यानी एक कंडक्टर में, ठीक है, एक वायर में जितना रेजिस्टेंस पहले था उसको अभी स्ट्रेच करके हम एन टाइम्स बढ़ा दिए किसमें, लेंथ में। लेंथ पहले जितना था उसका एन टाइम्स बढ़ा दिए। अभी न्यू रेजिस्टेंस कितना होगा, देखिए रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या है, R equals to rho L upon A. Rho है आपका रेजिस्टिविटी, ठीक है, रो है आपका रेजिस्टिविटी और एल है लेंथ और ए है एरिया क्रॉस सेक्शन, ठीक है। रेजिस्टिविटी को अनचेंज कर दो, उसका वैल्यू में कुछ परिवर्तन नहीं आएगा क्योंकि वो मटेरियल के ऊपर डिपेंड करता है। अभी अगर हम एरिया का फॉर्मूला जानते हैं, अगर हम वॉल्यूम लेते हैं, वॉल्यूम क्या है, वो एरिया एंड लेंथ की मल्टीप्लिकेशन। अभी यहाँ से एरिया हमको मिल जाएगा A equals to V upon L. अभी लेंथ ऊपर में रहेगा न्यूमरेटर पार्ट में एंड एरिया के जगह आपको we upon L डालना है। अभी एल ऊपर चला जाएगा तो एल स्क्वायर अपॉन we हो जाएगा। अभी रेजिस्टेंस जो है वो directly proportional with L square हो जाएगा। अगर लेंथ एन टाइम्स बढ़ेगा, स्क्वायर टाइम्स मतलब एन स्क्वायर टाइम्स, पुराना वाला रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना था, आर था, अभी नया वाला कितना हो जाएगा, एन स्क्वायर आर टाइम्स, ठीक है। सो ये हुआ option number N square R. Next is
The hot resistance of the filament of a bulb is higher than the cold resistance because the temperature coefficient of the filament. वो पूछा है कि एक इलेक्ट्रिक बल्ब में जब वो जलने के बाद जब गर्म होता है तो उसके बाद जब उस कॉयल का रेजिस्टेंस मेज़र किया जाता है तभी वो ज़्यादा होता है। The hot resistance of the filament of a bulb is higher than the cold resistance, ठीक है। कोल्ड रेजिस्टेंस के कंपैरिजन में नॉर्मली जब बल्ब नहीं ग्लो होता है उससे पहले जो रेजिस्टेंस होता है कम होता है, तो ये किसकी वजह से होता है, ये बेसिकली टेम्परेचर कोएफिशिएंट जो होता है अल्फा जीरो, ये पॉजिटिव वैल्यू की वजह से होता है। इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट, ठीक है, पीटीसी बोलते हैं। ये पीटीसी क्या है, टेम्परेचर कोएफिशिएंट आप सब लोग को पता होगा। ये टेम्परेचर कोएफिशिएंट का जो डेफिनेशन होता है nothing but your change in resistance, that means increase in resistance upon R zero of T. R zero is nothing but your original resistance, ठीक है, and T is your temperature, ठीक है। और जो डेल आर है, जो टोटल कितना रेजिस्टेंस चेंज हुआ, that equals to your R new minus R old. पहले जितना था आर न्यू मतलब नया कितना हुआ, अगर बढ़ेगा पॉजिटिव आएगा। If del R is positive that means R new is greater than R original. Original जितना था उससे आर न्यू न्यू रेजिस्टेंस थोड़ा बढ़ा, इसलिए वैल्यू पॉजिटिव आएगा। अगर वैल्यू नहीं बढ़ के अगर घट जाएगा तो वैल्यू नेगेटिव आएगा। सो ये होगा आपका पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट या नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट। सो सवाल ये पूछा है कि हॉट रेजिस्टेंस जो है वो हायर देन बढ़ गया है as compare to your cold resistance. So option is your PTC, positive temperature coefficient, ठीक है। सो वही सब लिखा है नीचे में, if del T increases then
टेम्परेचर रेजिस्टेंस अगर बढ़ती है टेम्परेचर के मुताबिक सो पॉजिटिव आएगा टेम्परेचर कोएफिशिएंट, अगर डिक्रीज होती है then it will negative, negative temperature coefficient. Next is question number 6। So ये एक सीरीज सर्किट है जिसमें दिया है कि what is the potential drop across the 80 ohm resistor. 80 ohm resistor के अक्रॉस पोटेंशियल कितना ड्रॉप होगा। देखिए यहाँ पे सिंपल आपको वोल्टेज डिवाइडर रूल डालना है। वोल्टेज आपका 25 वोल्ट है। सो वोल्टेज डिवाइडर रूल क्या बोलती है, 25 वोल्ट मल्टीप्लिकेशन ऑफ न्यूमरेटर में कितना ओम के अक्रॉस में आपको वोल्टेज फाइंड आउट करना है, 80 ओम के अक्रॉस में। सो न्यूमरेटर में 80 लिखना है अपॉन 80 प्लस 20, सिंपली मल्टीप्लाई कर दो, 20 वोल्ट आ जाएगा। Next is which of the following relation is not correct. कौन सा वाला करेक्ट रिलेशन नहीं है। सिंपली आपको P equals to V I, ठीक है, ये पावर का फॉर्मूला है। वी आई के बाद आई स्क्वायर आर आएगा। अगर वी आई, ठीक है, वी के जगह अगर I R put करेंगे और मल्टीप्लिकेशन आई होगा तो then it will I square R, ठीक है। तो ये फॉर्मूला से आपको निकालना है कि ये करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, सी सी लिखा है राइट साइड में, और लेकिन ये वाला इनकरेक्ट है। सो ये वाला कोशिश करना। Next is the two bulbs 100 watt 250 volt and 150 watt 250 volt, ठीक है, जो कि सीरीज में कनेक्टेड है across a supply of 250 volt. The power consumed by the circuit is, circuit कैसे होगा, ऐसे होगा, ये 250 वोल्ट है और ये आपका 100 वाट है और ये आपका टू, सॉरी 150 वाट है, ठीक है, सीरीज दिया है। तो अभी दोनों का पावर कितना कंज्यूम कर रहा है, अगर पैरेलल में कनेक्ट हो गए तो दोनों को सिंपली ऐड करना है, लेकिन ये सीरीज दिया है तो इसलिए आपको पहले क्या करना है, आर वन आर टू निकाल देना है, दोनों का निकाल देना है, ठीक है। 625 पहले का आएगा 625, दूसरा का आएगा 416.6 ओम। जैसे दोनों का रेजिस्टेंस निकल जाएगा तो अभी आर टी फाइंड आउट कर देना है, ठीक है, टोटल रेजिस्टेंस। उसके बाद पावर का सिंपल फार्मूला डाल देना है, वी स्क्वायर अपॉन आर की, ठीक है। सो आपका आंसर आ जाएगा 60 वाट अप्रोक्सीमेटली। सो ये हुआ आंसर। नेक्स्ट है two incandescent light bulbs of 40 watt and 60 watt, okay, that rating are connected in series. अगर दो लैम्प सीरीज में कनेक्टेड होता है across the mains, then 40 watt lamps जो है, यानी कि छोटा वैल्यू जो होता है वो हमेशा ब्राइटर चलता है, ठीक है। ये ज़्यादा टाइम रिपीट होता है बहुत से एग्जाम में। ये क्यों होता है तो चलिए हम लोग देखते हैं। सिंपली फ्रेंड, जो पावर होता है that is inversely proportional to resistance. क्यों? क्योंकि पावर का formula V square upon R है। अगर पावर कम होगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, ठीक है। तो उसका मतलब जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है उसका पावर कम है, ठीक है। सो अभी पावर कम किसका है, 40 वाट का है, उसका मतलब इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, ज़्यादा होगा ultimately. So R 40 watt is greater than of R 60 watt. तो जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा पावर ड्रॉन उसी का ही ज़्यादा होगा, ठीक है। I square R will more in 40 watt. So इसलिए जो ज़्यादा पावर ड्रॉ करेगा that will glow uh, brighter. Okay, so answer is 40 watt bulb will glow brighter than 60 watt. So next is your question number 10. An ideal voltage source is zero resistance होता है, ठीक है। आइडियल वोल्टेज सोर्स का हमेशा रेजिस्टेंस क्या होता है, जीरो। अगर जीरो नहीं होगा, मान लीजिए एक वोल्टेज सोर्स है, हम लोग ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बनाया हूँ जो थ्योरी पार्ट में, अगर आइडियल वोल्टेज सोर्स का अगर इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो आता है मतलब वो that is, uh, that resistance is always series with the load resistance, ठीक है। सो लोड रेजिस्टेंस जितना होगा तो वोल्टेज की रेजिस्टेंस की वजह से, वोल्टेज सोर्स की रेजिस्टेंस की वजह से सर्किट, अ, में टोटल रेजिस्टेंस क्या होता है, बढ़ जाता है। दैट्स वाई जो लोड, अ, करंट अगर वेरिएशन होती है तो ये जो हमारा वोल्टेज सोर्स है it, uh, does not remain constant, ठीक है। सो आइडियल वोल्टेज सोर्स यही कहती है कि सर्किट में जो भी लोड वेरिएशन होता है तो इसका असर वोल्टेज सोर्स के ऊपर नहीं पड़ना चाहिए, यानी वोल्टेज सोर्स हमेशा कांस्टेंट होना चाहिए, चाहे भ-, लोड करंट कितना भी क्यों ना हो। इसलिए हमको सर्किट का जो वोल्टेज सोर्स का जो रेजिस्टेंस होता है उसको हम जीरो रखते हैं। ओके, तो जीरो रेजिस्टेंस, दैट्स वाई हमको मिलता है कि source voltage equals to your load voltage. अगर ये नहीं होगा, अगर रेजिस्टेंस का वेरिएशन होता है यानी ज़्यादा होता है तो source voltage is not equals to load voltage, okay, with variation of load current. So friend, ये था टोटल 10 क्वेश्चन का एनालिसिस, ठीक है। अगर ऐसे और भी एनालिसिस वाला वीडियो आपको चाहिए तो कमेंट कीजिए, नहीं तो मैं आगे एक, अ, अप्रोक्सीमेटली थाउजेंड, अप्रोक्सीमेटली थाउजेंड क्वेश्चन बनाने वाला एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, ताकि आने वाले Competitive एग्जाम के लिए हेल्प करेगा, ठीक है। सो थैंक यू फ्रेंड्स।